लगभग सबके दिन की शुरुआत चाय से होती है। चाय सभी को पसंद है और चाय सभी के घर में बनती है और जब ठंड का मौसम हो तो चाय की डिमांड और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। आज मैं बिल्कुल गाढ़ी, स्ट्रॉन्ग, स्वाद से भरी और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ अदरक इलायची की चाय बनाने का सीक्रेट तरीका बताने वाली हूँ। एक बार इस तरीके से चाय बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो दो कप चाय बनाना है मुझे, तो मैं यहाँ पे दो कप चाय के हिसाब से यहाँ पे मेजरिंग करूँगी। तो एक बर्तन मैंने ले लिया है और इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप पानी। तो पानी को पहले हमें उबाल लेना है। दुकान पे जो चाय बनती है, ढाबे वाले जो चाय बनाते हैं वो बिल्कुल इसी तरीके से बनाते हैं और उनकी चाय बहुत ही अच्छी बनती है। तो बिल्कुल वही टेस्ट इस चाय में भी आएगी। तो यहाँ पर हमने ले लिया है अदरक का टुकड़ा। तो डेढ़ इंच के करीब मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है और दो हरी इलायची लिया है। तो अदरक को हमें ना तो पीसना है और ना ही इसे घिसना है, इसको हम इस तरह से कूट लेंगे और इसे बहुत ही बारीक भी नहीं कूटना है। तो यहाँ पर हल्का सा इसे हमें क्रश करना है और इसी में हम डाल देंगे इलायची। ये दो इलायची जो लिया है इसे भी हम इसे क्रश कर देंगे। चाय तो वैसे बहुत से तरीक़ों से बनाई जाती है, लेकिन सबसे जो अच्छा टेस्ट होता है वो अदरक इलायची वाली चाय का ही होता है और लगभग घर में यही बनता है। यहाँ पे अदरक इलायची हमने क्रश कर लिया है। अब हमने जो पानी रखा है ये भी उबलने लगा है। तो जब तक पानी में उबाल नहीं आ जाता है तब तक हमें इसमें अदरक नहीं डालना है। तो पानी जब अच्छे से उबलने लगे तब हम इसमें अदरक डाल देंगे। तो यहाँ पर डेढ़ कप मैंने पानी लिया था और ये एक उबाल आ गया है। जब अच्छे से पानी उबलने लगे तब हम इसमें अदरक और इलायची डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर देंगे। अब धीरे धीरे इसे हमें पकने देना है और लगभग एक मिनट तक इसे हमें पकने देना है। धीरे धीरे इसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। ये देखिए जो फ्लेवर है अदरक का वो पानी में अच्छे से आ जाता है। तो इसे जब ये अच्छे से पक जाए तब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो अदरक को डालते ही हमें दूध नहीं डालना है, अदरक को हमें पानी के साथ थोड़ी देर ज़रूर से पका लेना है। अगर तुरंत दूध ऐड करेंगे तो दूध फट भी सकता है। तो यहाँ पर अच्छे से पक गया है तो अभी हम डाल देंगे दूध। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप दूध ऐड किया है। डेढ़ कप पानी के साथ हमने यहाँ पे डेढ़ कप दूध ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से पका लेंगे। तो ये दूध जो मैंने डाला है यहाँ पर, ये पका हुआ दूध है, यानी कि उबला हुआ दूध है। तो उबला हुआ दूध ही इसमें डालें। दूध में अच्छे से उबाल आ जाए तब इसे हम एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे और इसे इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि जो फ्लेवर है वो अच्छे से दूध में और पानी में अच्छे से आ जाए और दोनों मिक्स होकर के अच्छे से पक जाए। इस तरीके से अगर चाय बनाते हैं तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनती है और बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है और चाय बिल्कुल गाढ़ी थिक सी बनती है। तो ये देखिए दूध भी अच्छे से उबल गया है।
तो जब ये सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए तब हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो ये अच्छे से पक चुका है, अब हम इसमें शक्कर डालेंगे। तो मैं यहाँ पे तीन छोटा चम्मच शक्कर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर डेढ़ कप पानी और डेढ़ कप मैंने दूध ऐड किया है, यानी कि टोटल तीन कप। तो तीन कप के लिए मैंने यहाँ पे तीन छोटा चम्मच शक्कर ऐड किया है। मीडियम मीठा रहेगा इतने में। अब इसे हम मिक्स कर देंगे और शक्कर को घुलने देंगे अच्छे से। बहुत लोग क्या करते हैं कि शक्कर को पहले ही डाल देते हैं और फिर चाय का जो टेस्ट है वो बिल्कुल ही बदल जाता है। वो बहुत ज़्यादा शक्कर जो है पकते पकते चाशनी के जैसे हो जाता है। शक्कर अच्छे से घुलने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है दो चम्मच चाय पत्ती और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। चाय पत्ती डालने के बाद इसे हमें चलाते रहना है क्योंकि तभी इसका अच्छा सा फ्लेवर आएगा और मीडियम फ्लेम कर देंगे, चाहे तो हाई या लो करते रह सकते हैं, कभी हाई कभी लो कर सकते हैं। तो इस तरह से जब इसे हम बराबर चलाते रहेंगे तो इसका एक अलग सा फ्लेवर आता है और बहुत ही अच्छा इसका कलर आता जाएगा। और चाय पत्ती डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, अगर बहुत देर तक आप पकाते हैं तो ये कड़वा चाय जो है बन जाएगा। इसे हमें बस दो मिनट और पकाना है चाय पत्ती डालने के बाद, वो भी मीडियम फ्लेम पर। तो इसे मिक्स करते रहेंगे और जितना हम इसे ऊपर नीचे मिक्स करेंगे चाय चाय जो है उतनी ही अच्छी फ्लेवर की बनेगी। लेकिन ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि चाय एक साथ सब कुछ डाल दिया और धीमी आंच करके रख दिया, चाय पक रहा है और उसको पकने ही देते हैं। चाय का फ्लेवर तभी आता है जब इसको हम लगातार चलाते रहें। और अगर आपने चाय की दुकान पर चाय पी होगी तो आपने देखा होगा कि वो जब चाय वाले चाय बनाते हैं तो किस तरह से उसको ऊपर नीचे चलाते रहते हैं, मिक्स करते रहते हैं, तभी उसका फ्लेवर जो है वो बहुत ही अच्छा सा आता है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर चाय में आ गया है और चाय बिल्कुल थिक गाढ़ी बन चुकी है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग चाय बनी है और चाय की खुशबू पूरे घर में फैल चुकी है। तो चलिए अब इसे हम गर्मा-गर्म फटाफट से सर्व करते हैं। तो इस तरीके से अगर चाय बनाते हैं तो बार-बार आप इसी तरीके से बनाएंगे क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट चाय बनती है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।